नमस्कार साथियों, मैं हूँ पलाश राव। हमारे चैनल sports club official में आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूँ। बड़ी खबर है, ब्रेकिंग खबर है और ब्रेकिंग अपडेट आपको देने आया हूँ क्रिकेट की, जो इंग्लैंड क्रिकेट को लेकर ब्रेकिंग अपडेट जो निकल कर आ रही है। कोविड-19 के जो देखा जाए तो कोविड-19 की एंट्री हो चुकी है इंग्लैंड क्रिकेट टीम में। अगर देखा जाए तो हाल ही में अभी चार जुलाई को ही आ, अंतिम मैच खेला गया था इंग्लैंड और श्रीलंका के बीच और श्रीलंका का जो दौरा था वो इंग्लैंड में ख़त्म हुआ। तो इंग्लैंड और श्रीलंका की सीरीज़ ख़त्म हुई चार जुलाई के बाद, लेकिन अब आ, जो दो दिन के बाद पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज़ खेली जानी है, तीन ओडीआई तीन टी ट्वेंटी मैच खेले जाने हैं इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच। तो दो दिन बाद जो मुकाबले खेले जाने हैं, लेकिन उससे ठीक पहले अभी ब्रेकिंग अपडेट जो आ रही है, ब्रेकिंग रिपोर्ट है, तो बता दें आपको जो टीम थी इंग्लैंड की जो अनाउंस की गई थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, इंग्लैंड की जो सीरीज़ थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जो जिसके लिए टीम अनाउंस की गई थी, उनमें से अब तीन खिलाड़ी कोविड-पॉजिटिव पाए गए हैं, तीन खिलाड़ी और चार मैनेजमेंट स्टाफ। तो देखा जा सकता है भाई, मैनेजमेंट स्टाफ के जो चार मेंबर हैं वो कोविड-पॉजिटिव पाए गए हैं और उसके बाद तीन खिलाड़ी भी है, जो तीन क्रिकेटर वो कोविड-पॉजिटिव पाए गए हैं। यानी कि अब कोविड-19 के लिए उनकी जांच हुई थी जो कोरोना के लिए, लेकिन उसमें वो कोविड कोविड-पॉजिटिव पाए गए हैं और ये बड़ी खबर है। और बता दें आपको बेन स्टोक्स को बुला लिया गया है। यहाँ अगर देखा जाए तो उनके अभी बेन स्टोक्स को कप्तान बना दिया गया है। जो दूसरी टीम अनाउंस होने वाली है इंग्लैंड की, अब कुछ ही देर बाद दूसरी टीम अनाउंस होने वाली है पाकिस्तान के सीरीज़ के लिए। पाकिस्तान के खिलाफ दूसरी टीम अनाउंस होने वाली है इंग्लैंड की, जो काउंटी क्रिकेट खेल रही थी, जो टीम काउंटी क्रिकेट खेल रही थी उसको अब रोक दिया गया है और उनमें से कुछ खिलाड़ी चुने जा सकते हैं, उनमें से कुछ खिलाड़ी सिलेक्ट किए जाएंगे, यानी कि नई टीम खैर चुनी जाएगी। आ, बता दें आपको जो टीम जो अभी खेलने वाली थी, जो अभी सीरीज़ श्रीलंका के खिलाफ खेली, जिस टीम ने श्रीलंका के खिलाफ सीरीज़ खेली इंग्लैंड की जी जो टीम खेल रही थी, उनमें से कोई भी खिलाड़ी इस टीम में नहीं मौजूद होगा। आ, बेन स्टोक्स को बुला लिया गया है। बेन स्टोक्स को छुट्टी पर रखा गया था, आराम दिया गया था, बेन स्टोक्स को रेस्ट पर रखा गया था, लेकिन अब उन्हें तुरंत ही कॉल उनको कॉल करके बुला लिया गया है, उनको मैसेज भेजा दिया गया और उनको तुरंत ही बुला लिया गया है। और बेन स्टोक्स को इस आ, पाकिस्तान के जो साथ सीरीज़ होने वाली है इंग्लैंड की, उसके लिए उनका कप्तान भी बेन स्टोक्स को ही चुना गया है, कप्तान बना दिया गया है उसके लिए बेन स्टोक्स को। और एक नई टीम का ऐलान होने वाला है अब पाकिस्तान के खिलाफ जो सीरीज़ होने वाली है उसके लिए नई टीम चुनी जाएंगी, क्योंकि जो कोविड-19 जिस टीम में अभी कोविड-19 की एंट्री हुई है, जिसमें तीन खिलाड़ी पॉजिटिव पाए गए हैं, उनकी पूरी की पूरी टीम है जो वो अब ख़त्म हो गई है। मगर अलग देखा जाए देखा जाए तो पूरी की पूरी टीम को क्वारंटाइन में भेज दिया गया है। मतलब क्वारंटाइन में रख दिया गया है, क्वारंटाइन में भिजा दिया गया है, पूरी टीम को क्वारंटाइन कर दिया गया है। तो आ, ये देखा जा सकता है क्वारंटाइन कर दिया गया है पूरी टीम को, जिस टीम में कोविड-19 की एंट्री हुई है। तीन खिलाड़ी कोविड-पॉजिटिव और चार मैनेजमेंट स्टाफ कोविड-पॉजिटिव पाए गए हैं, जिनको आप पूरी टीम को देखा जाए तो क्वारंटाइन में डाल दिया गया है। तो भाई ये बड़ी खबर है, एक breaking खबर है। और जैसे ही इंग्लैंड टीम का ऐलान होता है दूसरी टीम का, तो हम स्पोर्ट्स क्लब पर अपडेट ज़रूर देंगे। आप बने रहिए हमारे चैनल स्पोर्ट्स क्लब के साथ, subscribe कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और शेयर कीजिए अपने दोस्तों तक भी। और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करने के बाद आप वीडियो को भी लाइक कीजिए हमारे, और subscribe नहीं किया हो आपने अभी तक तो कर लीजिएगा।